प्रदेश के राजपाल मंगू भाई पटेल आज दो दिवसी दोरे पर रीवा प्रहुचे रीवा के सैनिक स्कूल में उतरने के बाद सीधे रीवा के मेडिकल कालेज पहुँचे स्याम साब चिकित्सा महाविद्याले की बिल्डिंग का उन्होंने नौनिर्मित बिल्डिंग का लोकारपन किया लगभग 66 करोड रुपए की लागत से बिल्डिंग बनाई गई है वहीं उसके बाद रीवा के राज कपूर क्रिशना आडिटोरियम पहुचे जहां उन्होंने मुखकारकम में शिर्कत की इस दोरान उनके साथ प्रदेश के उपमुक मंत्री राजे इन शुक्ल भी मौदूद रहे राजपाल मेडिकल कालेज में पिछले दो वर्सों से लगतार पहतर कर प्रदर्शन करने वाले पढ़ाई लिखाई में छे बच्चों को पदक और प्रसफपस से दे कर उन्होंने उनको सम्मानिक भी किया स्याम साथ चिकित्सा महाविद्याले का हीरक जेंती समारो एक बहतर कारिकम साबित हुआ नए और पुराने डाक्टरों का मिस्रण एक अनोखा ही नजारा पेश कर रहा था रीवा के कृष्णा राज कापूर आडिटोरियम और मेडिकल कॉलेज में जिस तरीके से लगातार रीवा में मेडिकल के छेतर में विकास हुआ है देखकर कहा जा सकता है रीवा एक अलिक ही उचाई पर पहुँच गया उपमुकमंती राजेन शुक्ल ने बोलते हुए कहा मेडिकल कालेज में 50 सीटों से बढ़कर 150 सीटें इस समय हो गई है इसका सीधा सा अर्थ है हमने दो नए मेडिकल कालेज और रीवा में खोल दिये यही नहीं सुपर अस्पताल की छवी भी बदल रही है यहाँ पिछले लंबे समय से लगबट 2000 के आसपास एंजियोप्लास्टी एंजियोग्राफी हुई जिसको देखकर अब हम सुपर अस्पताल 2500 की जगा चार सो बिस्तर का अस्पताल करने जा रहे हैं यह एक अपने आप में रीवा के लिए एक बड़ी सौगात कहीं जा सकती है पीजी में भी सौ से अधिक सीटें आज की तारीक में रीवा में हो गई है रीवा में नए सौपर अस्पताल के लिए 25 करोड रुपए मनजूर कर दिये गए हैं यह एक बहतर कारनामा साबित होगा जब यह पूरी तरीके से अस्पताल बन जाएगा तो माना जा सकता है मेडिकल हब के रूप में भी रीवा बदल जाएगा रीवा कनवर्ट हो जाएगा अब रीवा के लोग नागपूर नहीं जाएंगे मुंबई नहीं जाएंगे कुछ ऐसा कहना था राजेंदर शुकला का आईए आपको सीधे लेकर चलते हैं कृष्णा राजकपूर आडिटोरियम और दिखाते हैं वहाँ पर क्या कुछ नजारा था राजपाल मंगू भाई पटेल ने कृष्णा राजकपूर आडिटोरियम पहुचने के पहले स्यामसा चिकित्सा महाविज जैले रीवा में 66.80 करोड रुपए से निर्मित आकादमिक भवन का लोकारपन किया इस लोकारपन के बाद प्रशासनिक भवन से 100 सीटेट इंटर्न कन्या चात्रावाज 100 सीटेट इंटर्न बालक चात्रावाज 250 सीटेट यूजी कन्या चात्रावाज का निर्माण हो गया है आकादमिक भवन बन जाने से बच्चों को बेहतर फायदा होगा स्यामसा चिकित्सा महाविज जैले रीवा में अपने बीच उपस्तित आपके वे बहुत संत्रिय विधायर, मंत्री और अभी उप मंत्री मन गए ऐसे सी राजेंदर शुक्राजी संसर्ट स्वी जदागर मिश्टाजी विधायर सी नागेंदर सिंजी वाईसी सिद्धर तिवारी जी विधायर दौक्टर हिराना जी सहीद लाल श्यान जी के नाम पर स्टापिट चिकित्सा महाविज जैले की हीरग जन्ती समानों में उपस्तित होकर मुझे बहुत हर्ष और घर्म का अनुभोव बोला है अजादी के अठासो सक्तावां के आंजनन के सेनानी सहीद लाल श्यान सीवी का पुन्यस वरण करते हुए उनको नमन करता यहां सुदू में जिसने जिसने अभी तक कोई प्रकार्टी शेवा की है और सभी को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हुए तालीत बजामों को धन्यवाद देता हुए हीवेग जंती अउसान महा विभ्याने के सभी हिंद्गारों को लिए गर्व और हर्शकी साथ अतित से प्रेणा में पर भविशिया के पत निर्धान का प्रसंद होता हुए हमारे बेस में चिकिचा सेत्र के लोगों को भगवान माना जाता हुए लोग उनके विश्वास करके उनके पास आते है इसलिए जबूरी है कि चिकिचा सेत्रों से जुड़ा हर व्यक्ति इस पविट्र कार्या की घरिवां के अनुरुक सेवा भाव से साथ कार्यों परे आज कर्दी की प्रगती के दौर में चिकिचा सेवा का छेत्रों इक पुर्जों के साथ कार्यों हो रहा है मानव सरीव के सारे स्केर पार्ट उपलब्द है लेकिन चिकिचा साथ च्छक्र में मेकेनी की तरव कार्या नहीं किया जा सकता है क्योंकि डॉक्टर नर्स का वास्ता मौझिन से में एक जुन्दा इंसान से होता है कहने का आशा ये व्यक्ति के उप्चार के लिए सारीव के अंती कठिनाई का न्या तर्यापन नहीं है मानवर स्वम्मेदानों का भी इनाज से साथ जोडना होगा हमारों बुजाते हैं लेकित में बेटल कोज़ेश के हिरें जनती में आये हैं इसलिए मैं अभिजना करता हूँ मुटा भागा है और साथ सीचों से बढ़के वेर से सिफ होने सिर्फ सीच नहीं प्राइए उद्रदेश के सरकार है और हमारे प्रादम मुदी जी ने जो स्वाच चिते जो बहतर चेट अब कर रहे हैं वोग्याशा से कर दिपने नरूं से उधर लेकिंद है से क्या में तो नश्य पोडोर हुने अस्पताल बनाए नश्य पोडोर हुने में बढ़ाए बल्कि गरीम अपना इजाज करा सके से आइश्मान कार्ट से पांच लाग सुपह तक का मुट्वोस का इनाद होते के ब्रेब रेस्पटालों है इसकी भी स्वानूर की है तो आज चाहिए बेड़ सो सीटर हुए उसमें 66 करोड की पेलिग पहले तो हम लोग मेट्टर कॉलेज में मुझे याद है जब में डॉक्टर तो संज्वाडी अस्पताल में जन्मः भागिदारी से हमनों उसकी बिपेशी कराते ते को पांच टॉलेग परबा देते थे पांच फलंग करवा देते थे कहीं पंक्खी लेते ते कहीं पूर्वाल आते थे मरेजों को पर्शानीए नहीं हो लेकिन जब से इन्धी जिने कि देश की बाग कर समाली है तो हैल्थ सेक्टर के जिला सताल हो, वेटकर कालेगों के असताल हो, सम्में इसी प्थेजी के साथ काया टल जुआ है कि धिंकी कमे का नहीं रोना उसके पान अज़िया है। 66 क्रोड की प्रिलिक का लोकाटर महां महीं नीदिया। वेटकरोड का सुपरिस्क्रिचल किया सधाल भीवा में परा हमारे जुनिय डॉक्टर के हास्टन कितने जर्जर थे। नए चंसमाते होए शांका हास्टन का लोकाटर हमें पिशेजरों किया। चाहे वो जेयार का हो चाहे गाशार का हो। नर्शर जो फाय बहुत ही देनी हालत परहती थी, उनको हम लोगों ने नया विल्डिंग, नया व्लाउट बरागे दिया, और जो बचा हुआ पामें उन भी बहुत अज़ी हम लोग करने वाले हैं, सुपर स्मेचिल देट सताल देते दिल्वा की छवी को बना दिया, अब हमर अब हमारे हां डॉक्टर्स तो पहले भी बहुत अच्छे थी, अभी चित्र दिखाने से डॉक्टर्स पीति भी ली थी, उन डॉक्टरों को जो आज दुनिया में नहीं है और जिनका योगदान लाया, जो बहुत सारे लोग यहां पर है भी, हमारे हां डॉक्टर्स सब्सक्राइब का इलागों नहीं कर पाते थे, तो उनको लेके भांदे से जबरबुर्ट, प्रियार राज्ट और कभी-कभी रास्ते नहीं उसका दम तोड़ देते थे, सारी डॉक्टर्स, प्रजिवाशानी डॉक्टर्स होने के बाद थे, यह परेशानी थी लेकिनाज, सीटी मुशिल रगी, जेला साबाल में भी सीटी मशीन आगी, और हमारे सिफ्वर इस प्रचल के अफ़ता दम भी सीटी मशीश है, संसाजन का जिस प्रकार से, कभी-कभी वोग कहते हैं, क्या कि आया है प्रेक्टर कॉलेज पहले भी थाभी है, तो मैं उसको कहता हूँ, प यदि हम सार्ट शार्ट तके अलग अलग बनाते हैं तो तो नए वेक्टर कोले बनाते हैं उसी सार्ट को अबड़ेट करके हमने 500 सी तब गर दिया तो क्याता है कि पहले पहले जित्ति आवश्यक्ता जित्तर से बढ़ी ले उस तरह से बंस्ताय में पढ़ाने काउंट किया गया प्रधार मंत्री जी के द्वारा निदिश की सरकार के द्वारा और अब तो हम डॉक्ताफ अब एंजोग्राफी और एंजोप्लास्टी हमारे हा ीज नेट्वक टोड़े